हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दो साल से नाबालिक से रेप कर रहाता बाप कहीं दूसरे मर्दों ने भी बनाया हवस का शिकार केरल में रिष्टो को शर्म सार करने वाली वारदात सामने आई है कुन्नुर जिले की एक 16 साल की लड़की ने अपने पिता समेत कई लड़कों पर बालातकार का आरोप लगाया है नाबालिक लड़की का कहना है कि उसके पिता उसके साथ पिछले दो सालों से रेप कर रहा था इसके अलावा बाकी अन्य लोगों ने भी उसे अपनी हवस का शिकार बनाया पुलिस ने इस मामले में पीडित लड़की के पिता समेत 5 लोगों को गिरफता किया है वहीं दस अन्य लोगों को हिरासत में लेकर पूचताच की जा रही है पुलिस का कहना है कि आरोपी के मुताबिक दसवी कक्षा में पढ़ने वाली पीड़ता लड़की के साथ उसके पिता के अलावा कहीं दूसरे लोग रेप कर रहे थे लड़की का यौन शोशन पिशले दो सालों से चल रहा था पुलिस ने बताया कि बीते नवेंबर महीने में चार नए लोगों ने उसके साथ रेप किया इन में से एक ने लड़की के साथ फेस्बुक पर दोस्ती कीती जिन चार लोगों को गिरफतार किया गया है उनकी उमर 30 साल के करीब है पीडित लड़की की तरफ से पुलिस में शिकायत उसकी माने दर्च कर आई है मा को यह बात पीडित लड़की के भाई के जरिया पता चली पीडिक तड़की ने अपने साथ हो रहे दुशकर्म की दास्तान अपने भाई को सुनाई जिसके बाद भाई ने यह बात अपनी दूसरी बहन को कही और यही से उनकी मा को पूरे वारदात की जानकारी मिली मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक भाई का कहना है कि उसकी बहन का एक वीडियो दिखा कर उसे ब्लाक मेल किया जा रहा था पुलिस को दिये बयान में लड़की ने दूसरी लड़कियों के साथ भी यौन शोशन होने की बात बताई है पुलिस का कहना है कि मामले में आगे की जान्च चल रही है माइन दे न्यूज रूम की रिपोर्ट थैंक यू फॉर वाचिंग आर वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें